Good morning friends. GST registration का जो प्रोसेस है वो पूरी तरीके से अब बदल चुका है। अब आपको जीएसटी में रजिस्ट्रेशंस लेने के लिए अब जो है बहुत स्ट्रिक्ट स्ट्रिक्ट वेरिफिकेशन के साथ जाना पड़ेगा। तो कंप्लीट जीएसटी का प्रोसेस जो रजिस्ट्रेशन है, new process with effect from July August 2024 आपको आज के सेशन में समझ में आएगा। तो जुड़े रहिएगा इस वीडियो के एंड तक ताकि सारी बातें आपको जो हैं वो अच्छे से समझ में आ जाएं और आप अकॉर्डिंगली GST रजिस्ट्रेशन जब अप्लाई करें तो आप किसी भी किसी भी डॉक्यूमेंट को मिस ना करें ताकि आपका रजिस्ट्रेशन जो है वो ना डिसअप्रूव हो जाए। आप देख रहे हैं यहाँ पर गवर्नमेंट ने, GST portal ने GST रजिस्ट्रेशन एप्लीकेंट्स के लिए एक बेहद इंपॉर्टेंट बात बताई है। उन्होंने बात जो बताई है वो ये बताई है कि भाई आपका रूल एट जो है सीजीएसटी रूल का, ये हमने अमेंड कर दिया है। और अमेंड करके क्या लिखा है उसके अंदर कि अब आपका जो एप्लीकेशन है वो कॉमन पोर्टल पर आइडेंटिफाई किया जाएगा, आपकी किस्मत आजमाई जाएगी और वो आजमाई जाएगी डेटा एनालिसिस और रिस्क पैरामीटर्स के बेसिस पर कि आप जो है वो ईमानदार व्यक्ति हैं या नहीं है। अगर आप ईमानदार व्यक्ति होंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप में जरा भी जरा भी ईमानदारी की कमी लगती है किसे, GST portal को, तो वो क्या करेगा, आपको भेजेगा बायोमेट्रिक बेस आधार ऑथेंटिकेशन के लिए, जहां आपकी तस्वीर ली जाएगी, फोटोग्राफ लिया जाएगा along with the verification of the original documents की वेरिफिकेशन। यानी कि जब आप एप्लीकेशन ऑनलाइन सबमिट कर देंगे तो आपका एआरएन नहीं आएगा, आपको भेजा जाएगा कि जाओ इस फलाने सेंटर पर चले जाओ, अपने दस्तावेज लेकर के चले जाओ। आप खुद भी चले जाना, आपका फोटो ले लेंगे, आप जो भी डॉक्यूमेंट्स अपलोड करके जाएंगे उन सारे डॉक्यूमेंट की ओरिजिनल कॉपी लेकर के जाना, उसको वेरीफाई कराया जाएगा। अब इसके लिए फंक्शनैलिटी जो है वो जीएसटीएन ने दे दी है। अब समझिएगा स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस क्या है, इसमें कैसे आपको आगे प्रोसीड करना है। ये जो फंक्शनैलिटी है, इस फंक्शनैलिटी के अंदर वो भी फैसिलिटी दी जाएगी जिससे आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, अपॉइंटमेंट बुकिंग प्रोसेस जो होगा, वो सारी बातें इसमें आएंगी, नीचे आएंगी सारी चीजें। After the submission of the application, आपने सबसे पहले जीएसटी का रजिस्ट्रेशन एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट कर देना है। आपने इसे एक बार सबमिट कर दिया। सबमिट करने के बाद अब आगे क्या होगा, सबमिट करने के बाद आपको अपने ईमेल आईडी पर, आपको अपने ईमेल आईडी पर इन दो में से कोई एक ऑप्शन मिल जाएगा। अगर आप ईमानदार होंगे, अगर आप ईमानदार होंगे तो आपको पहला वाला ऑप्शन मिलेगा जो बोलेगा कि link for Aadhaar based OTP. आपने वहां पर आधार नंबर डालना है, ओटीपी डालना है, कहानी खत्म, आपका एप्लीकेशन सबमिट। ईमानदार व्यक्ति के लिए ये है।
ईमानदार व्यक्ति के लिए। अगर आपकी ईमानदारी में कमी लगी तो फिर ये पहला वाला नहीं होगा, फिर होगा एक लिंक आएगा आपके पास जिसके थ्रू आप अपॉइंटमेंट करेंगे और अपॉइंटमेंट का मैसेज आएगा कि आप इस जीएसटी सुविधा केंद्र में चले जाइए और जो भी डिटेल्स वहां पर जीएसटी सुविधा केंद्र और आपके जुरिस्डिक्शन के बारे में बातें होंगी वो पूरा आपके मेल में लिखा होगा, जहां पर आपका बायोमेट्रिक बेस्ड आधार ऑथेंटिकेशन जो है और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो है वो किया जाएगा। अब इसके बाद जब आपके पास पॉइंट नंबर बी में ईमेल आए तो आपको क्या करना है, तो आपको जो बातें लिखी गई हैं वो इंपॉर्टेंट है, उसके लिए ये पूरा सेशन आपको समझना है। If the applicant receive the link as mentioned in point three B, अगर थ्री बी के अंदर जो जीएसके वाला आया कि बायोमेट्रिक बेस्ड आधार में जाइए, तो क्या करेंगे, ही और she will be required, यानी कि आपको as an applicant required to book the appointment to visit the designated GSK. आपको अपना टाइम, आपको अपना डेट स्लॉट सिलेक्ट कर लेना है उस लिंक को यूज करके जो ईमेल पर आएगा। उसके बाद जैसे ही आपने कंफर्मेशन करी कि हाँ भैया मेरा अपॉइंटमेंट इस फलाने दिन का हो गया, तो उस ईमेल के जरिए जैसे ही आपने कंफर्मेशन करी है वो अपॉइंटमेंट आपका कंफर्म हो जाएगा और फिर एज पर शेड्यूल आपको तय समय पर पहुंच जाना है। क्या करना है वहां पहुंच के, क्या लेकर के जाना है, आपको जो डॉक्यूमेंट्स ले जाने हैं ये इंपॉर्टेंट है, इसको समझ लीजिए। सबसे पहले अ कॉपी, हार्ड कॉपी और soft copy of the appointment confirmation email. जो कंफर्मेशन ईमेल आई है उसके प्रिंट आउट निकाल लीजिए या ईमेल कर लीजिए अपने फोन में। उसके बाद the details of the jurisdiction as mentioned in the intimation email. आप अपने जुरिस्डिक्शन की लेटर की कॉपी जो आपके पास ईमेल पर आएगी वो साथ में रख लीजिए, वो चाहिए होगा कंफर्मेशन के साथ। आपको अपना Aadhaar card and PAN card, दोनों Aadhaar card and PAN card original copies में लेकर के जानी है, फोटो कॉपीज नहीं। ये ध्यान से आपको ओरिजिनल कॉपीज जो है वो कैरी करनी है। The original documents that were uploaded with the application as communicated by the intimation email. जब आप रजिस्ट्रेशन एप्लीकेशन फाइल करते हैं तो आप अपना एड्रेस प्रूफ लगाते हैं ना, बिजनेस एड्रेस का प्रूफ, रेंट एग्रीमेंट लगा दिया, डीड की कॉपी लगा दी, बिजली बिल लगा दिए, इन सारे डॉक्यूमेंट्स का ओरिजिनल डॉक्यूमेंट की कॉपी आपको कैरी करनी है for physical verification at GST Suvidha Kendra. The biometric based Aadhaar authentication होने के बाद, ये बायोमेट्रिक आधार ऑथेंटिकेशन होने के बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाएगा और उसके बाद आपका रजिस्ट्रेशन एप्लीकेशन सबमिट होगा। अब यहां पर जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, मान लीजिए एक पार्टनरशिप फर्म है या एक कंपनी है, तो क्या ये प्रोसेस किन के लिए करना है? तो इन्होंने लिखा है for all the required individuals as per the GST applications. GST applications में जिनका जिनका आपने नाम लिखा है, जिनके लिए आपका ऑथेंटिकेशन REG zero one के थ्रू किया जाना है, हर किसी को वहाँ पर फिजिकली जाना होगा। The applicant is required to choose an appointment for biometric authentication during the maximum permissible period as indicated in the email. अब ऐसा नहीं है कि आपने आज सबमिट किया, आज आया ईमेल, आप एक महीने के बाद अपॉइंटमेंट बुक करेंगे, नहीं, जो समय सीमा उसमें दी जाएगी उसके अंदर ही आपको जो है वो अलॉट किया जाएगा। इन सच केसेस ARN जो है वो जनरेट कर दिया जाएगा और उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और after that process your application will be submitted. तो ये नया प्रोसेस GST के नए रजिस्ट्रेशंस के लिए लागू कर दिया गया है। तो आपको अब इन चीजों को ध्यान में रखते हुए रजिस्ट्रेशन जो हैं वो अप्लाई करने हैं। चलिए इस वीडियो को यही एंड करते हैं। आशा करते हैं आपको ये नया प्रोसेस समझ आ गया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा, ताकि मैक्सिमम लोगों तक ये इन्फॉर्मेशन जो है वो पहुँच जाए और उनको अब GST registration लेने में कोई भी दिक्कत ना आए। Thank you and have a nice.